जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। और आज की वीडियो में हम देखेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन और उसका नामकरण। तो दोस्तों, इससे पहले हमारी जो जीरो फोर की जो सीरीज़ थी उसमें भी हमने डिटेल्ड में हिंदी साहित्य का काल विभाजन पढ़ा था, पर इसमें से हम सिर्फ और सिर्फ काल विभाजन ही पढ़ रहे हैं। संपूर्ण आचार्यों का काल विभाजन यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपने पिछली वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो आप चैनल के PlayList में जाएँ, ugc net अक्टूबर 2021 के नाम से PlayList बनी हुई है। उस PlayList में संपूर्ण जो सिलेबस है उसी के हिसाब से क्लासेस चल रही हैं, तो वहाँ पे जाके उन्हें देख सकते हैं। क्वेश्चंस आंसर की एक अलग सीरीज़ चल रही है, वो भी आप देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। काल विभाजन, हिंदी साहित्य का सबसे पहले काल विभाजन देखेंगे कि किस आचार्य ने कब से लेकर कब तक का काल विभाजन किया था। इससे पहले की वीडियो में भी हमने डिटेल में थोड़ा सा पढ़ा था, तो अब संपूर्ण यहाँ पे काल विभाजन देखेंगे। तो काल विभाजन और विभाजित साहित्य का नामकरण साहित्य के इतिहास की सबसे बड़ी समस्या रही है। यही साहित्य के नामकरण के संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि, क्या कहते हैं कि सारे रचना काल को केवल आदि, मध्य, पूर्व और उत्तर इत्यादि खंडों में आंख मूंद कर बांट देना, यह भी ना देखना कि खंड के भीतर क्या आता है क्या नहीं, किसी वृत्त संग्रह को इतिहास नहीं बना सकता। तो ये कथन था आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का काल विभाजन के नामकरण पर। फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल अपनी पुस्तक हिंदी साहित्य के इतिहास में अपने द्वारा दिए गए नामकरण के संदर्भ में लिखा है। क्या लिखा है? जिस विभाग के भीतर किसी विशेष ढंग की रचनाओं की प्रचुरता दिखाई पड़ी है वह एक अलग काल माना गया है और उनका नामकरण उन्हीं रचनाओं के स्वरूप के आधार पर किया गया है। शुक्ल जी ने नामकरण का आधार एक विशेष काल में विशेष ढंग की रचनाओं की प्रचुरता का को आधार माना है। मतलब जैसे किसी काल का नामकरण किया है तो उस काल में उस नाम से रिलेटेड रचनाएं होती थी, मतलब उस प्रकार की रचनाएं होती थी, उसी प्रकार उन रचनाओं को आधार बनाकर वो काल का नामकरण उन्होंने किया है। हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथों में काल विभाजन के लिए प्रायः चार पद्धतियों का अवलंब लिया गया है। पहली पद्धति के अनुसार संपूर्ण इतिहास का विभाजन चार युग अथवा कालखंडों में किया गया है, जैसे कि आदिकाल, भक्ति काल, रीति काल और आधुनिक काल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा और उनके अनुसरण पर नागरी प्रचारिणी सभा के इतिहासों में इसी को ग्रहण किया गया है। दूसरे क्रम के अनुसार केवल तीन युगों की कल्पना ही विवेक सम्मत है।
पहला है आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल। भारतीय हिंदी परिषद के इतिहास में इसे स्वीकार किया गया है और गणपति चंद्रगुप्त ने भी अपनी वैज्ञानिक इतिहास में इसी का अनुमोदन किया है। साहित्य के विभाजन करने की पद्धतियों के अपने अपने गुण दोष हैं, परंतु यह भी समन्वयात्मक दृष्टिकोण है, श्रेयस्कर है। दृष्टिकोण ही श्रेयस्कर है। जैसे कि हमने पूर्व विवेचन में स्पष्ट किया है, साहित्य के इतिहास में युग चेतना और साहित्य चेतना का अनिवार्य योग रहता है। अतः साहित्य के विभाजन में भी ऐतिहासिक कालक्रम और साहित्य विधा दोनों का आधार ग्रहण करना होगा। साहित्य के कथ्य अर्थात संवेद्य तत्व के विकास का निरूपण करने के लिए संपूर्ण युगों को आधार मानकर चलना होगा और उसके रूप का विकास क्रम समझने के लिए अलग-अलग विधाओं को इस समन्वित पद्धति को स्वीकार कर लेने पर हिंदी साहित्य के काल विभाजन की समस्या बहुत कुछ हल हो सकती है। तो देख लेते हैं किस प्रकार से किसने काल जॉर्ज ग्रियर्सन का काल विभाजन व नामकरण। यद्यपि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा की शुरुआत गार्सा दा तासी से होती है, लेकिन काल विभाजन और नामकरण का पहला प्रयास George Grierson, George Abraham Grierson ने अंग्रेजी भाषा में किया था। जॉर्ज ग्रियर्सन ने अपने साहित्य इतिहास को 11 खंडों में विभाजित किया है। कौन-कौन से खंड हैं? 11 खंडों में विभाजित किया था। तो पहला है चारण काल, दूसरा पंद्रहवीं सदी का धार्मिक पुनर्जागरण काल, तीसरा जायसी की प्रेम कविता, चौथा कृष्ण संप्रदाय, मुगल दरबार, तुलसीदास प्रेम काव्य, तुलसीदास की अन्य परवर्ती, 18वीं शताब्दी, कंपनी के शासन में हिंदुस्तान, विक्टोरिया के शासन में हिंदुस्तान। तो ये था जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन जी का काल विभाजन। फिर आता है मिश्र बंधु का काल विभाजन और नामकरण। मिश्र बंधु ने अपने संपूर्ण साहित्य को 5 कालखंडों में विभाजित किया है। मिश्र बंधु के साहित्य इतिहास को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बड़ा भारी इतिवृत्त, बड़ा भारी कवि व्रत संग्रह कहा है। इन्होंने अपने साहित्य इतिहास के विभाजन के लिए संवत काल को चुना है। अब कैसे है ये देख लेते हैं कि सबसे पहला जो काल था वो आरंभिक काल था, उसमें उसको दो भागों में बांटा हुआ है। पहला है पूर्व आरंभिक काल संवत 700 से लेकर 1343, दूसरा है उत्तर आरंभिक काल संवत 1343 से 1444।
फिर दूसरा काल है आरंभिक काल के बाद माध्यमिक काल, इसको भी इन्होंने दो भागों में बांटा है। पूर्व माध्यमिक काल संवत 1445 से 1560 और प्रौढ़ माध्यमिक काल संवत 1561 से लेकर के 1680। फिर तीसरा काल है अलंकृत काल, इसको भी इन्होंने दो भागों में बांटा है। पूर्व अलंकृत काल संवत 1681 से 1790 और उत्तर अलंकृत काल संवत 1791 से 1889। फिर चौथा काल है परिवर्तन काल संवत 1890 से 1925 और अंतिम काल है पांचवा काल वर्तमान काल संवत 1925 से आगे। तो ये इनका जो काल विभाजन है किसका, मिश्र बंधु का। फिर आता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का काल विभाजन। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने साहित्य इतिहास को चार भागों में विभाजित किया है। वीरगाथा काल संवत 1050 से 1350, भक्ति काल संवत तेरह सौ, सॉरी, तेरह सौ पचहत्तर है ये, हाँ। फिर भक्ति काल संवत 1375 से 1700, रीति काल संवत 1700 से 1900 और आधुनिक काल संवत 1900 से लेकर के अब तक। फिर है शुक्ल जी ने आधुनिक काल को ही गद्य काल कहा है। इसे दो भागों में विभक्त किया है, गद्य खंड और काव्य खंड। पुनः शुक्ल जी ने काव्य खंड को पुरानी काव्य धारा और नई काव्य धारा नाम से विभाजित किया है। शुक्ल जी ने आधुनिक काल के तीन उत्थानों की चर्चा भी की है। प्रथम उत्थान संवत 1925 से 1950, द्वितीय उत्थान संवत 1950 से 1975, तृतीय उत्थान संवत 1975 से लेकर के आगे तक। फिर है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का काल विभाजन और नामकरण। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपने साहित्य इतिहास के नामकरण व काल विभाजन का आधार संवत के स्थान पर पूरी सदी को माना है। जैसा कि पहला काल है आदिकाल सन 1000 से लेकर के 1400 ईस्वी, भक्ति काल 1400 से लेकर के 1700 ईस्वी, रीति काल सन 1700 से लेकर के 1900 ईस्वी और आधुनिक काल 1900 से लेकर के अब तक का समय। फिर है डॉक्टर रामकुमार वर्मा का काल विभाजन व नामकरण। संधि काल संवत 700 से 1000, चारण काल संवत 1000 से 1375, भक्ति काल संवत 1375 से 1700, रीति काल संवत 1700 से 1900 और आधुनिक काल संवत 1900 से लेकर के आगे तक का समय।
फिर है श्याम सुंदर दास जी का काल विभाजन व नामकरण। वीर गाथा युग संवत 1050 से 1400, भक्ति युग संवत 1400 से 1600, रीति युग संवत 1600 से 1900 और नवीन विकास युग 1900 से लेकर के आगे। फिर है गणपति चंद्रगुप्त का काल विभाजन व नामकरण। प्रारंभिक काल या उन्मेषण काल सन ग्यारह सौ चौरासी से लेकर के 1350, इसको इन्होंने दो भागों में बांटा। धार्मिक रास काव्य परंपरा, जैन कवियों के काव्य का उल्लेख और संत काव्य, संत कवियों के काव्य का उल्लेख। फिर है मध्यकाल या विकास काल सन 1350 से लेकर के अठारह सौ सत्तावन, इसको इन्होंने तीन भागों में बांटा है। पूर्व मध्यकाल या उत्कर्ष काल 1300 से 1500, मध्यकाल या चरमोत्कर्ष काल सन 1500 से लेकर के 1600 और उत्तर मध्यकाल या उत्कर्ष काल सन 1600 से लेकर के अठारह सौ सत्तावन। फिर है तीसरा काल का नाम इन्होंने दिया है आधुनिक काल अठारह सौ सत्तावन से लेकर के आगे तक का समय। आधुनिक काल के विभाजन में गुप्त जी ने परंपरा का ही पालन किया है। भारतेंदु युग अठारह सौ सत्तावन से 1900, द्विवेदी युग 1900 से 1920, छायावाद युग 1920 से 1937, प्रगतिवादी युग 1937 से 1945, प्रयोगवाद युग 1945 से 1965। फिर आता है राम खेलावन का काल विभाजन व नामकरण। पहला काल है संक्रमण काल या प्रवर्तन काल 1000 से 14000 ईस्वी, संयोजन काल 1400 से 1600 ईस्वी, संवर्धन काल 1601 से 1800 ईस्वी, संचयन काल 1801 से 1900 ईस्वी, संबोधित काल 1901 से 1947 ईस्वी और संचरण काल 1947 से लेकर के आगे तक का समय। फिर है राम स्वरूप चतुर्वेदी जी का काल विभाजन व नामकरण। वीरगाथा काल 1000 से 1350 ईस्वी, भक्ति काल 1350 से 1650 ईस्वी, रीति काल 1650 से 1850 ईस्वी और गद्य काल 1850 से आगे तक का समय। तो दोस्तों ये था हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन। अलग-अलग आचार्यों ने अलग-अलग काल विभाजन के हिसाब से काल को बांटा है। तो जिस हिसाब से हमने दोस्तों पढ़ा है उसी हिसाब से अब हम पढ़ेंगे अपना जो अगला टॉपिक है डिटेल्ड में आदिकाल। इसके अलावा क्वेश्चन आंसर की सीरीज चल रही है दोस्तों, तो उसे भी आप ज़रूर से ज़रूर देखें और अपने नोट्स बनाएं ताकि परीक्षाओं में आपको आसानी हो सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।